आप सभी को जय मसी की, दबाइबल पोशन में आपका स्वागत है, हमारा आज का वचन है, पहला पत्रस, तीसरा अध्याए हे पत्नियों, तुम भी अपने पती के अधीन रहो, इसलिए कि यदि इन में से कोई ऐसे हो जो वचन को न मानते हो, तो भी तुम्हारे भय सहित पवित्र चालचलन को देख कर, बिना वचन के अपनी अपनी पत्नी के चालचलन के द्वारा खिच जाए तुम्हारा श्रंगार दिखावटी ना हो, अर्थात बाल गूथना और सोने के गहने या भाती भाती के कपड़े पहनना, वरन तुम्हारा छेपा हुआ और गुप्त मनुश्यत्व नम्रिता और मन की दीनता की अविनाशी सजावट से सुसजित रहे, क्योंकि परमेश्व जैसे सारा अबरहाम की आग्या में रहती और उसे स्वामी कहती थी, इसी प्रकार तुम भी यदि भलाई करो, और किसी प्रकार के भाय से भायभीत नहों, तो उसकी बेटिया ठहरोगी। रुक न जाएं, अत्ह सब के सब एक मन और कृपा मैं और भायचारे की प्रीती रखने वाले और करुणा मैं और नमर बनो, बुराई के बदले बुराई मत करो और नगाली के बदले गाली दो, पर इसकी विप्रीत आशीष ही दो, क्योंकि तुम आशीष के वारिस होने के लिए बुलाए गए हूँ क्योंकि जो कोई जीवन की इच्छा रखता है और अच्छे दिन देखना चाहता है वह अपनी जीव को बुराई से और अपने होठों को छल की बाते करने से रोके रहे वह बुराई का साथ छोड़े और भलाई ही करे वह मेल मिलाब को ढूंडे और यत्न में रहे क्योंकि प्रभु की आखे धर्मियों पर लगी रहती है और उसके कान उनकी विंति की और लगे रहते हैं परन्तु प्रभु बुराई करने वालों के विमुख रहता है यदि तुम भलाई करने के लिए उत्तेजित रहो तो तुम्हारी बुराई करने वाला यदि तुम धर्म के कारण दुख भी उठाओ, तो धर्नी हो, पर लोगों के डराने से मत डरो, और न घबराओ, पर मसीय को प्रभू जानकर अपने अपने मन में पवित्र समझो, जो कोई तुमसे तुम्हारी आशा के विशय में कुछ पूछे, उसे उत्तर देने के लिए सर पर नम्रता और भाय के साथ और विवेग भी शुद्ध रखो, इसलिए कि जिन बातों के विशय में तुम्हारी बदनामी होती है, उनके विशय में वे जो मसीय में तुम्हारे अच्छे चाल-चलन का अपमान करते हैं, लज्जित हो, क्योंकि यदि परमेश्वर की यही इ धर्मी ने पापों के कारण एक बार दुख उठाया, ताकि हमें परमेश्वर के पास पहुचाए, वह शरीर के भाव से तो घात किया गया, पर आत्मा के भाव से जिलाया गया, उसी में उसने जाकर कैदी आत्माओं को भी प्रचार किया, जिन्होंने उस बीते समय में आग पानी के द्वारा बच गए, उसी पानी का द्रश्टांत भी अर्थाद बप्तिस्मा, इश्व मसी के जी उठने के द्वारा अब तुम्हें बचाता है, इससे शरीर के मैल को दूर करने का अर्थ नहीं है, पर तुशुद्ध विवेग से परमेश्वर के वश में हो जाने क जार्थ है, वह स्वर्ग पर जाकर परमेश्वर के दाहिनी और बैठ गया और स्वर्गदूत और अधिकारी और सामर्थी उसके अधीन किये गए हैं